नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। बहुत बढ़िया, बहुत गजब और मन को खुश कर देने वाली खबर, और ख़ुद पर थोड़ा सा प्राउड भी होता हुआ कि जो पहले आपसे शेयर किया था वो काफ़ी हद तक इस खबर में देखने को मिलने वाला है। तो जो लोग नए हो फटाफट पहले चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लास्ट तक देखना, क्योंकि मज़े आने वाले हैं पूरी खबर देखने के बाद। तो उत्तर प्रदेश के परिषदीय विद्यालयों में शिक्षकों के करीब करीब एक लाख छब्बीस हज़ार अट्ठाईस पद रिक्त, पीएबी की रिपोर्ट में हुआ है खुलासा, और उपरोक्त आंकड़े 2021 के हैं। नवीन छात्र शिक्षक अनुपात के आधार पर मानक के अनुसार बेसिक में 2 लाख लगभग पद रिक्त हैं। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये पूरा इन्होंने चार्ट दे रखा है। टोटल टीचर्स आप देख सकते हैं ऊपर लिखे हैं सैंक्शन पोस्ट, मतलब कितने पोस्ट निर्धारित किए गए हैं, कितने लोग उस पर वर्किंग पे हैं और कितनी वैकेंसीज अभी खाली हैं। तो आप देख सकते हैं सबसे पहले ऊपर दिया गया है total teachers PS plus UPS. PS का मतलब प्राइमरी स्कूल्स होते हैं और यूपीएस का मतलब होते हैं अपर प्राइमरी स्कूल्स। तो आप देख सकते हैं कि कितने पद सैंक्शन थे, कितने पद रिक्त हैं, कितने लोग काम कर रहे हैं और फिर कितने पद रिक्त हैं। इसी तरीके से टोटल H M, H M headmasters होते हैं, तो कितने पद सैंक्शन थे, कितने पद वर्किंग पर हैं और कितनी vacancy अभी बाकी है। अगर हम ग्रैंड टोटल देखें टीचर्स और एचएम का मिलाकर, क्योंकि एचएम की पोस्ट पर डायरेक्ट भर्ती नहीं होती है, वो प्रमोशन से ही होती है, तो सरकार जैसे ही या विभाग जैसे ही प्रमोशन करता है, क्योंकि बहुत सालों से बेसिक में प्रमोशन रुके हुए हैं, तो जैसे ही प्रमोशन होता है तो ये सारे जो सहायक अध्यापक होते हैं वो हेडमास्टर बनेंगे और वो पद भी खाली हो जाएंगे। तो आप मान सकते हैं कि जो ग्रैंड टोटल में हेडमास्टर के पद हैं तो उसको आप सहायक अध्यापक के पद ही मानिए, क्योंकि जिस दिन ये सारे सहायक अध्यापक हेडमास्टर बने तो सारी जगहें खाली हो जाएंगी और वो भी आप लोग के लिए वैकेंसीज में क्लियर हो जाएंगी। तो आप मोटा-मोटा अगर हम देखें तो जो टोटल ग्रैंड टोटल की बात करें तो वो एक लाख छब्बीस हज़ार अट्ठाईस पद हैं जो आप देख सकते हैं खाली हैं। नीचे साफ दिया भी गया है, एन आउटले ऑफ रुपीज़ इतना lakh was estimated as support for the teacher salary, मतलब इतने लोगों की जो वर्किंग में है उनके हिसाब से ये सैलरी जोड़ी जाती है। तो state was advise to relook at the requirement of teacher और headmaster post and realise deployment of teachers as all teachers are the responsibility of the state. There is no dual cadre of teachers, only financial support for additional teacher salary would be provided under the Samagra Shiksha. Any additional as per terms and conditions for recruitment of teachers in the state is to be borne by the state.
तो पूरी पूरी खबर आपके सामने दिखा दी गई है कि भाई क्या रहा है पूरा डेटा, उस डेटा के अंतर्गत कितनी जगहें हैं, कितने एक्सटेंशन पोस्ट थी बच्चों के हिसाब से, क्योंकि आपको पता है बेसिक में बच्चों के हिसाब से ही पोस्ट तय की जाती हैं, कितनी वर्किंग में है और कितनी vacancy अभी बाकी है। अब आप याद रखिएगा, मैंने आपसे हर वीडियो में एक ही चीज़ कही है, बेसिक में जो एडमिशन प्रोसेस और टीसी प्रोसेस है वो सितंबर माह सितंबर माह तक चलता रहता है। उसके बाद जाके एक्चुअल जो पोजीशन है वो मालूम चलती है। दो करोड़ का लक्ष्य इस बार नामांकन का मतलब एडमिशन का रखा गया था, जो अभी पूरा नहीं हुआ है। मान के चलिए कि जो दो लाख पदों की बात की जा रही है तो दो लाख पद तो कभी भी सरकार भर्ती नहीं कर पाएगी, क्योंकि कुछ पद तो वैसे भी खाली छोड़े जाते हैं। अगर हम मान के चलें तो उन दो लाख में अगर हम डेढ़ लाख भी मान लें तो डेढ़ लाख के आसपास या एक लाख के आसपास पद खाली हैं, तो सरकार के पास भर्ती करने के बहुत मौके हैं। अगर ये सरकार बहाना बनाए कि नहीं कोई मौके नहीं है, अनुपात बराबर है, तो आरटीआई जो ये मांगी गई है उससे ये सब क्लियर हो गया है कि अभी जगह बाकी हैं, अभी भी नियुक्तियाँ हो सकती हैं, बस अब सरकार को इस पर स्टेप लेना है। सत्रह हज़ार भर्ती देखिए आपको पता है लगी ही हुई है, उसका नोटिफिकेशन आउट हो चुका था, हालांकि वो चुनाव के बवंडर में फंस के रह गई, तो बहुत जल्दी आपको वो vacancy जो है वो देखने के लिए मिलने वाली है। सरकार बहुत बड़ी भर्ती अब नहीं करने वाली है। अड़सठ पाँच सौ और उनहत्तर हज़ार दो ऐसी भर्तियाँ इतनी बड़ी सिर्फ इस वजह से हुई क्योंकि वो कोर्ट केस का मैटर था, वरना वो भर्तियाँ भी बिल्कुल नहीं हो पाती, इतनी बड़ी भर्तियाँ नहीं हो पाती। तो सीधी सीधी बात है, छोटी छोटी भर्तियाँ अभी आने वाली हैं, कब तक आएगी उस पर भी अपडेट जैसे मिलेगा तो आपको दे दिया जाएगा। तो एक खुशखबरी है जो आप लोग के माइंड में एक डिप्रेशन था कि सर अब तो अनुपात बराबर हो चुका है, अब पद नहीं आने वाले, उस बात को यहाँ पे क्रॉस चेक, रीचेक और करेक्ट कर लीजिए कि बहुत जल्दी vacancy आएगी। अब सरकार की मंशा पर है कि वो ये कार्य कितनी जल्दी करती है। लास्ट तक आपने वीडियो देखी उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आपकी राय जानना बहुत ज़रूरी है। और पढ़ते रहिए, एक्टिव रहिए, निष्क्रिय होने की ज़रूरत नहीं है। Thank you and have a nice day.